इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको नॉइज़ एप्लीकेशन के अंदर इस तरीके से लिखा हुआ आता है फील्ड टू लोड डेटा, तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं इस एप्लीकेशन से, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ से मिनिमाइज आ जाना होगा और अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद सबसे नीचे चले जाना है सिस्टम में, तो सिस्टम में भी चले जाते हैं और डेट एंड टाइम पर आपको जाना है तीसरे नंबर पर, और यहाँ पर यूज़ नेटवर्क प्रोवाइडेड पर आपको लगा देना है, ऑटोमेटिक टाइम जोन को सेट कर लेना है और ऑटोमेटिक टाइम जोन को भी लगाएंगे तो बेहतर बात है। तो सबसे पहले तो आपको यही करना है और कुछ भी नहीं करना। फिर यहाँ से बैक ला देना है, बैक ला देना है, बैक ला देना है और प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर सर्च करना है आपको, हाँ वही एप्लीकेशन, और इसको सर्च कर दीजिए। और अगर यहाँ पर आपको अपडेट मिलता है तो अपडेट कर लीजिए। जैसे ही आप अपडेट करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सारी की सारी सॉल्व हो जाएंगी और फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। बस अपने फ़ोन को बंद करके खोल लीजिएगा और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।